अपनी सेहत फैमिली और पायके धान काफी अच्छे से रख रहे हो बहुत श्यांदार और बड़ी गहरी बात बुलीगे तो थोड़ा सा धान से सुनिएगा टक टकी लगा कर ठीक है बोला क्या किया है जो सबसे अच्छा जो सबसे अच्छा लगता हो उसकी कोई हद नहीं होत है तो आप लोग कोई ऐसा मुकाम आप लोगे लिए चूज करना चाहिए अपने आपको boundary में मत बांदो अपने आपको हमेसा boundary less रखो society आपको हमेसा बांद कर रखने कोसिस करेगी ये ऐसा करना चाहिए ऐसा होना चाहिए पर लेकिन reality में अगर आप लोग एक ambitious person है लाइप म जब अगर आप लोग ने इस्टेव पढ़ा होगा, कि सती पर्था के नाम पर आप लोगो ने सुना होगा चेजे, पर लेकिन हट गई ना सती पर्था आज केट में देखने को मिलती है कहीं सोसाइटी में, तो ये चीजे तब तक आप लोगो बाउंडरी लगेंगे, जब तक पर लेकिन मैक्सिम टाइम आप लोग ये देखेगा, कि जो चीज़ा आप लोगो दिखाई देती है जैसी, जिस सोसाइटी में आप लोग रह रहे हैं, वो चीज़ा ऐसी होती नहीं है, एक छोड़ी सी स्टोरी सुनाता हूँ में आप लोगो, माली जै एक तोता है, और एक साथ में रहना स्टार्ट कर दिया, अब तोता और सिकारी जो हैं, वो आपस में दोस्त बन गई, ठीक है, यनि कि एक तरीके से हर चीज जिस तरीके से समाज में आप लोगो दिखाई देती है, हो सकता है, वो चीज बिल्कुल ऐसी नहीं, उसके बिल्कुल अपोजिट हो, त तब तक आप लोग अपने आपको एक सिच्वेशन में घेरे रखते हैं, तब तक आप लोग शॉलिशन नहीं देखेगा, मैं पूछने लोगों आप लोगों से, यार मेरी जिन्दगी बहुत पूलम चल रही है, ठीक है, मेरी जिन्दगी बिल्कुल भी खुश नहीं रहती जिन्दगी में, और मैं बड़ा इरिटेट फिल करता हूँ, आज कल मैं रूठा रूठा रहता हूँ, तो आप लोग ये 1000 विचार दे दोगे मुझे, पर लेकिन अगर मैं बोलू कि ये मैं बात आप लोग के लिए बोल रहा था, तो आप लोग बोलोगे, तो आप लोग थ पर लेकिन जिस तरीके से मैं चीजों को करने की सोच रहा था, उस तरीके से वो चीज़े नहीं हुई थी, ठ jap है, रिएलेटी ये है, मैंने आप लोग को जो बोला था, वो एक अपोजिट बोल दिया, मैंने जान बुच्त कर, क्योंकि उस तरीके से चीजे नहीं हुई थी, तो मैं वीडियो बनाने से पहले मेरा mood ऐसा हो गया कि मैंने गया यार बस इनसान जो आता है कि सोच कुछ रहाता हो कुछ जा रहा है तो वीडियो बनाने से पहले ऐसे लगने लगा नहीं यार छोड़ो मज़ा नहीं आ रहा ठीक है वो वाली feeling आ गई तो फिर मैंने इसको सोचा, इसको salivate करता हूँ, मैं कुछ ऐसा सोचू ना कि आज मैंने बहुत कुछ अच्छा अच्छा अचीव कर लिया है, तो अंदर से ऐसी feel करना है, इसको कहते हैं, आप लोग mind को use करना, अपने mind को feel कराना कि जो चल रहा है जिन्दगी में सब कुछ अ हो जाती है, तो यह ही है, तो मुझे भी ऐसी लगा मैंने का पूरे दिन में जो हो गया, उसको उसके पर मिट्टी डालो, ठीक है, जैसे वो कहते हैं, कौन सी movie है, अनिल कबूर बोलता है, कुछ भी हो जाए, तो मिट्टी डालो यार, आगे बड़ो, ठीक है, तो वही वाली कियाता है, सनी है, कि हड़ टाइम चीज़े होती है, कई बार मैंड जो होता है, काफी ज़्यादा है, प्रेसर में चला जाता है, पर हाँ, यह है कि अगर एक्स्परिमेंट करते हैं, आप लोग लाइफ के साथ में, तो काफी कुछ आप लोगो नहीं सीखने को मिलेगी, बह करते हैं, आप बेसिकली काफी इंपोर्टेंट देखे, कई सारे आप एक बच्चा बोले है, सारे इंपोर्टेंट नहीं होते हैं, पर लेकिन हाँ, जिन दे की में थीम आप लोग बताता हो, कम से कम, खासकर जो रिस्टेंट में किसी चीज़ से लेटेड होते हैं, उनके ब इसके बारे में वैसे बहुत सारी चे चल रही है, कोरोना ने सब को रुला के रख रहा है, ठेक, कोरोना की वैसे रोना पड़ गया, बहुत सारे लोगों, रियलेटी में रोना पड़ गया है, बहुत सारे लोगों, बहुत सारी प्रोलम हो गई जिंदकी में, आगे बात करत काफी अच्छा concept लगा मुझे personally जब पढ़ा इसके बारे में interesting चीज़े जानने को मिली हलाकि थोड़ा तो जानता था क्योंकि पहले पढ़ा चुको उसको लेकिन आप लोगों ने थोड़ा सा reason किया होगा तो याद होगा आप आप लोगों फिर से अच्छे से याद दिला पिछले कईयो सालों में एक ही बार किया गया हो किस year में किया गया है तो इसलिए इसके उपर मैंने अच्छे question मनाए क्योंकि मुझे लागा कि इसके उपर आप लोग को बता होना चाहिए और आगे बच्चों को भी आप लोग बेसिकली इन चीजों के लिए तियार कर सकते ह अच्छा समझेंगे अच्छे से प्यार से ठीक है आगे बात करते हैं ऐसी रिपोर्ट आप लोगों से एक्जाम में पूछ लियाती है इंडिरेक्ट नहीं बिल्खुल डिरेक्ट बोल देंगे वाल सुसाइटल प्रोडेक्शन रिपोर्ट 2022 के बारे बारे बता ये बारे सा पर बिसिकली समूंदर के अंदर तो ये पर्टिक्लर किस ओशन के बारे बात की जा रही है अगर देखें कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि अभी पता नहीं होगा उनको जापान की लोकेशन का है जिन्हों ने अभी अभी चीजे करनी इशाट की है तो इससे यह नहीं है कि जो पड़ रहे हैं वह माँ की पेट से सीखें किय icon एंठीक है तो ऐक रखो तो सही पिर देखना see this can आगे बात करते हैं, तो यहाँ पर कौन से ओशियन में, यहाँ पर बेसिकली फटा यह वोल कहने हो, यह आप लोग को बताने हैं, इंडियन आर्मी की द्वारा अभी हाँ पर पार्टिसिपेट करने की बात की की, बेसिकली तो सरदार खुस हो जाएंगे, अगर आप लोग कंट्री का भी नाम बता दो, चलिए पे नाव कोन को यूज कर रहा है, पहले तो यह बताओ, अब यह बताओ, पे नाव किस कंट्री की कंपणी है, यह आप लोग को बताओंगा, पता होना चाहिए, कम से कम देखे, आप लोग आप लोग कोई फोन यूज कर रहे हो, आपने कोई गाड़ी खरीदी, ठीक है, तो आप लोग उसे पूछ रहे हैंगे, बताइए किस कंपणी की गाड़ी है, ठीक है, आपको क्या लगता है, अपनी कंट्री कंपणी कंपणी गाड़ी में और इन में क्या डिफ्रेंस है, आ ऐसे क्वेशन भी आप लोग को से कही बार पूछ ले आते हैं, जो आप लोग इन चीजों के लिए तयार रहने चाहिए, आप लोग घड़ी बांद रहे हैं, तो आप लोग घड़ी के उपर क्वेशन बन जाता है, अच्छा, एपल की बोच लिए रखी है, ठीक है, ऐसा क् इंडिया है दिलबालों के, तो यहाँ पर बेसिकली इंडिया के द्वारा हमारी कंट्री के द्वारा अभी एक लिज पर दिया गया है, इनजिए कर लो कि यहाँ तुम भी सीज को, थी है tuh जो कि Passenger Variant, इर अभी है ट्रिवारीन है, यह थी जहाच जो यह हमारी कंट्री क्योंकि जम्मा एंट कास्मीर वालों ने बोला है कि भाई सब इसको implement करके हम भी देख लेते हैं जब बनाई रखे आप लोग ने तो भाई यह चलो कर लो implement तो जंता को फायदा होगा अगर अच्छे से implement कर देते हैं तो उसी के बारे बात की जारे तो लेट सी कि how they are going to implement it तो उसके बाद में फिर जल तो आप लोगो पता चली जाता है implementation का ठीक है तो यह थी कुछ चोड़ी-चोड़ी मगर मोड़ी बात है आईए चलते हैं अपने next phase के और अभी हाँ पर हम लोग बात करेंगे important day के बारे में तो important day को important day क्यों बोलो हूँ इसको इसलिए important day बोलो हूँ क्योंकि important है यह यह है basically world patient safety day तो देखे अगर कोई patient के बारे में बात करें तो कोई भी बीमार आदमी patient हो जाता है पर लेकिन पता चला patient आदमी था normal गया था वहाँ पर बुखार था उसको और hospital में गया उसको corona कर दिया ठीक है तो यह वाली चीज़े देखने को मिलेगी ऐसा मैंने क्यों बोला मुझे हमेशा याद आता है एक particular incident जो कि मुझे काफे अंदर तक case पहुचा गये था South India में एक woman थी वो woman pregnant थी उस woman को blood की जुरत थी उसको blood दे दिया एक AIDS से ग्रिसित इंसान का तो जच्चा और बच्चा दोनों की जान खत्रे में डाल दी तो यह इस तरीके हरकते ने हो तो उसी के बारे बात की जाती है तो यहाँ पर basically बात की जा रही है safe maternal and the newborn यहाँ के जच्चा और बच्चा दोनों के बारे में ध्यान रखना है खासकर COVID-19 के टाइम पर तो खासकर तो 17th of September जो है यह day आप लोग को देखने को मिलेगा और इसके चलते हैं हाँ पर patient safety जो है और इसके साथ ने बोला जा रहा है patient safety and call एक तरीचे call करना है for solidarity ताकि unite बिलकर एक्षन ले सके national लेवल पर भी country के लेवल पर भी और international लेवल पर भी और चीजों को सुधार सके ठीक है कभी established किया गया तो 72nd world health assembly हुई थी आपर 2019 में तब यहाँ पर इसको adapt किया गया तो इसके बारे में आप लोग याद रखेगा resolution था है आपर world health assembly का 72.6 तो इसके चलते global action on patient safety के बारे में बाखेगी कि भाई साब patients को बचाना हमारा काम है चलिए इसके बारे में आप लोग याद रखेगा अच्छा WHO के बारे में आप लोग पहले भी कई बार पढ़ा है यह मत बोलना पढ़ा है ठीक है वरना पिटाई कर दूँगा पिटाई नहीं मतलब देख यार याद रखा गुरो ठीक है यह से सी चीजे है कि आप लोग अगर इनको basically भूलते रहोगे ना तो फिर दिक्कते होने इसके बारे में जरूर याद रखने के लिए इसलिए बोल रहो हूँ क्योंकि COVID-19 के वज़े से जो डबुले एच्चो जितना न्यूज में है और कोरोना की वेसे इहाँ पर जितनी ज़्यादा गाली ग्रोलंग ट्रम के द्वारा डबुलेचो को दी गई है वो सायद ही किसी ओर्गिनाजिशन को आज तक दी गई होगे इसके द्वारा डबुलेचो को फंडिंग करने के मामले में बात करें तो अभी USA ने हाथ खीजे थे Bill and Melinda Gates Foundation जो था वो help करने के लिए है वो अलग बात है कि Bill and Melinda दोनों अलग-अलग होगे पर हाँ यह कि काफी बड़ी ओर्गिनाजिशन उसमें health प्रोवाइड कराती है इसके बारे में जो important बात मैं आप लोगो बताना चाहता हूँ वो और याद रखेगा अगर पूछ ले कि World Health Report किसके द्वारा तयार की जाती है तो World Health Report कौन तयार करता है तो यह त्यार करता है WHO World Health Organization ठीक है तो confuse आना नहीं है यार चहू मुखी विकास होना चाहिए पढ़ाई करो तो ऐसे गरो कि चारो तरब की ग्यान रहे आप लोगा यानि कि ऐसा नहीं कि वनी कहते कि एक single direction में चलोगे तो answer भी नहीं लिख पाओगे तो every dimension direction की knowledge होनी चाहिए तब ही समझ पाओगे ठीक है आगे चलते हैं आपर basically important news है एक एक करकर नज डालेंगे इनके उपर reserve bank of India कोन है यह हमारी country का central bank ऐसी तरीके से अगर USA का central bank में आप लोगों से पूछू क्या है बताइए जरा तो इसके द्वारा यह बोला गया है कि monetary authority of Singapore और हमारी country का जो RBI है दोनों मिलकर यहाँ पर यह पकड़म पकड़ाई खेलेंगे यानिक एक तरीके से मिलकर जो है काम करेंगे अच्छे से चिपन चिपाई खेलेंगे मतलब क्या है हमारी country में आज की की system किया लगती है कि आप लोग कभी किसी को कोई account number देनी की जूरत नहीं है आप लोग एक अपना hypothetical एक basically ID की rate कर सकते है उसके base पर आप लोग easily अपना payment कर सकते हैं तो आप लोग की personal information जो है वो personal रहेगी ठीक है और मुझे ऐसी चीज़े बहुत पसंद आती है जहां पर आप लोग की personal information रहेगी पुब्लिक नहीं हो तो आप लोग भी इसको use कर सकते हैं अगर बात करें तो हमारी country का UPI हो गया और यहाँ पर जो basically Singapore का उसका pay now हो गया तो दोनों मिलकर काम करेंगे तो यह basically facility provide कराएंगे ताकि instant, immediately, low cost, cross the border fund transfer किया जा सके यानि कि अगर आप लोग को fund transfer करना है across the border तो आसानी से आपर जा सकेगा तो एक अच्छा तरीका बोल सकते हैं देखिए Singapore के साथ में हमारे वयापार थोड़े अच्छे है हमारी यारी दोस्ति अच्छी है तो इसका चलते चीजों को अच्छे तरीके से लेकर चलने की कोश्च की जा रही है पर लेकिन ये जो काम हम लोग कर रहे हैं मिलकर तो इंडिया और सिंगापूर के relation के बारे में कुछ लिखने के लिए आजाए ना पेपर सेकिंड में अगर आप लोग जाएंगे ठीक है इंटरनेस्टल रिलेस्टन के अंदर तो हाँ पर भी आप लोग इसको यूस कर सकते हैं एक तरीके से एकनोमिक डाइमेंशन देखा तो यहाँ पर अभी बात करें तो इसको कोपरिसनलाइस के जाएगा 2022 में तो अगर आप लोग नेक्स्टेर की त्यारी करें 2022 के लिए तो कोश्चन त्यार हो रहा है आप लोगे लिए हाँ पर भी कोश्चन बन सकता है तो फिर से आगया न्यूज में तो इससे जैसे रिविजन होते रहते हैं ठीक है कहां कहां पर सेंटर है बताओ चलो सबको सेंटर मिलने आओंगा अब अच्छे से बढ़ाई कर लो बिल्कुल रिविजन करते रहो अच्छे से और ऐसे सी चीज़े जो है एक्स्टर थोड़ी से में बताता रहोंगा ताकि वीडियो से भी आप लोगा थोड़ा रिविजन ह के अंदर ऐसे बड़ी फ्रिक्वेंटी बनते हैं अब यह वेपर देखी होंगा आप लोग ने तो पीयर टू पीयर फंड ट्रांसपर करने का काम करेगा पीयर टू पीयर मतलब क्या होता है आप लोग समझ सकते हैं यह एक इंसान जो पर बढ़ान है तो सियर कर लो बाई सा फोर सा बड़ा नाप भी ले लियार मुझे ही क्यों मार रहो है आप बोलते हो UKर वेजियर मोग सब को बढ़ाओ ठीकर है कि क्या बियालोग आरे नियारियो से मैं बोलता हूं, कुछ को तुम पढ़ा दो ठीक है तो वो वाली बात थी तो होता क्या है इसमें ये रहता है कि मिल जूल कर काम किया जाए तो बहुत सारी प्रॉलम के सोलुशन निकल जाते हैं तो अगर कोई आप लोग को एक ऐसा इंसान मिले जिसके साथ में आप लोग बिलकुल सही तरीके से सिंक्रोन सिमें काम कर पाते हैं और वो आप लोगரोग साथ में punt gev ने को सो ऑगर होगा हो जाता है वहनित गोलोग कि आइसे साथ में खूस रहेंगे क्योंकि वह आप लोगी फ्र awakenci के साथ मैंच कर παते है तो तो इस तरीके के इंसान को आप लोग समझें जिंदगी में और ऐसा ही इंसान आप लोगे पास में होना चाहिए, वरना जिंदगी में काफी सारी दिक्कत देखने को मिलेगी है, देखो इसने भी बना दी हाँ पर गोला कि यहाँ ऐसा इंसान होना चाहिए, ठीक है, अब यहा आपर बात कर लेते हैं कंट्री के बारे में हाला कि इसके उपर मैंने question भी पुछा था आप लोगों से Hindu news server के अंदर एक बार फिर discuss कर लेते हैं बात की थी हम लोग ने अगले का island के बारे में तो अगले का island को है आपर ये located है इंडियन वेशन के अंदर पहली statement दूसरा बुला गया अगले का island जो है located है आपर south to the मुरुसस और तीसरा statement है आपर बिलोंग करता है मुरुसस को सही statement क्या थी ये बताना था ए में बुला गया 102 भी मुला गया 2N3 से मुला गया 1N3 डे बुला गया all of the bow तो आप लोगों ये बताना है सही answer क्या है A, B, C, F, D चलिए attempt कीजे फिर news complete करने के बाद आप लोगों बतातों अभी मुरुसस में ऐसा क्या हो गया मुरुसस में basically ये हुआ हमारी country passenger variant जो यहाँ पर dornier PVD जिसको आप लोग बोलते हैं वो हमारे द्वारा leads पर दिया गया है basically हाँ ठीक है तो इसको यहाँ पर यह use कर पाएंगे तो maritime जो air squadron है ओफ जो national coast guard है मुरुसस की वो इसको use करेगा तो यहाँ पर जो यह aircraft है यह पर यह present किया गया है और important बात यहाँ पर यह कि एक तरीके से बिल्कुल ऐसे होता है जैसे नहीं आप लोग किसी की help provide करा रहे हो और फिर आगे चलकर आप लोग के relation अच्छे हो जाते हैं तो फिर आगे चलकर आप लोग को और सारी चीजों में भी कई dimension में आप लोग मिलकर काम कर सकते हैं तो बोला यह जा रहा है कि अगर यहाँ पर यह चीज अच्छी चल पाती है तो आगे चलकर next year हमारी country में जो HR है वो handover करेगी यहाँ पर यह new branded state of art जो PVD है यानि के passenger variant ओफ जो डोर्नियर है यहाँ पर यह मरुसस को उरसी के साथ में हाँ पर यह कैसे किया जाएगा यह interesting ची गरा government क्या करती है बोलती है कि यह income tax है आप लोगा income tax के ओपर हम लोग ने 2% says लगा दिया यानि कि अगर आप लोग 100 रुपे income tax पे कर रहे हो तो आप लोग अब 102 रुपे income tax पे करना है क्योंकि 2 रुपे उस पर says लग गया यह income tax के ओपर tax इनके tax के ओपर tax तो यह कैसा हो यह हो गया basically environmental यानिकि says environment के लिए use के जाएगा तो इसी तरीके से line of credit होता है line of credit क्या करते है जब किसी particular country को दे दिया और हम लोगोंने condition add कर दी कि यह line of credit आप लोग ऐसे use करोगे यानिकि हम लोग तुमको loan दे रहे हाँ आपर यह दे रहे 100 basically million rupees ठीक है अब यह 100 million rupees आप लोग इसके चलते बोला गया है यह facility जो provide कराएगी है हम खुदी पैसे देना है और खुदी खरीदवा रहे है ठीक है तो इस टार्टी में ऐसे करना पड़ता है ठीक है ताकि आगे चीज़े इनको अच्छे लगे फिर आगे और खरीदने लगे है तो इस तरीके से चीज़े आप अगलेगा जो है आपर यह आप लोगों देखने को मिलेगा exact location कहा पर है यह होगी हाँ पर और मरुसस कहा पर है यह हो गया बिसिकली हाँ पर ठीक है तो इसे कोश्चन आप लोगों से बन जाते है exact location आप लोग यहाँ पर देख पाते है अपनी प्यारी country के compare में compare करके देख अभी हक दिखाया गया थे हैं आपर basically UK के द्वारा तो इसके वे से काफ फिजद है न्यूज में था ठीक है तो याद रखना भी लोगल confusion आना नहीं है यह मत बोल देना question कहां से आगे ठीक है पूरा detail में पढ़ा दिया अब confusion मत जाना आगे चलते हैं basically Supreme Court के बारे बात करते हैं Supreme Court जो है हमारी country का highest court है ठीक है तो सबसे पहले तो अगर कोई भी case कहीं पर भी अगर आज जाकर रुखता है final destination होता है तो वो कोन है वो है Supreme Court ठीक है तो उसी के बारे में हाँ पर बात की जारी है basically यहाँ पर अगर बात करते हैं तो Supreme Court के द्वारा यह बोला गया है कि यार देखो जो reservation reservation का funda है न यह आप लोग बोलते हो यहाँ पर reservation देदो यह reservation देदो ठीक है तो Supreme Court यह बोलता है यार हमारे पास पर मत आया गरो यह case लेगे यह case न आप अपनाय आप देख लेगरो यांगर आप लोगो यहाँ लगता है कि आप लोग 그러 को reservation देना है हमने बताया गया दो था कि भी Antwort डेना है तो वोग reservation देलो हमनों कोई दिखकश को कहते हैं यह condition दो tighten थो हो रो आप लोग क्या करते हैं आप लोग बेसिकलिए अपने हिसाफ से काम करते हैं, रिजर्वेशन दे देते हैं, कंडिशन जो बना रखी हैं, उन कंडिशन को फुल्फिल नहीं करते हैं, और फिर केस हमारे पास में आते हैं, हम लोग उसको उठा कर उसमें, डस्विन में फैंक देते हैं, यानि कि जो पर्मोशन होते हैं, उसमें हम लोग को रिजर्वेशन देना चाहिए, या फिर नहीं देना चाहिए, तो सुप्रीम कोड़ना देखें, बहुत बड़ा जादूगर है, हमारे देश के अंदर में हो रही है, मुझे सबसे इंट्रेसिंग इसका जादू कहाँ पर लगा, जब इसने 1973 का जो concept निकाल कर लाया, बेसिक इस्ट्रक्चर का, देखो कैसे बेखूप बनाया एक गुर्मेंट को, पता है क्या बोला गुर्मेंट को, गुर्मेंट को बोला बेसिकली, बेखो पार्लेमेंट को सारी पावर है, जितनी पावर आप लोगो चाहिए, समीध हान का कोई भी पार्ट आप लोग चेंज कर सकते हैं, जो भी आप लोगो लगता है, हम आप लोगो नहीं रोकेंगे, बस करना क्या है, कि आप लोगो बेसिक इस्ट्रक्चर को चेंज नहीं करना है, गुर्मेंट खुस होगे, गुर्मेंट बोली, कि हाँ तक तो खुस थी गुर्मेंट की पावर दे दी, कि हाँ चलो बेसिक इस्ट्रक्चर को चेंज नहीं करना है, पर गुर्मेंट ने बोला अच्छा भाई ये तो बता दे सुप्रीम कोट की ये बेसिक इस्टेक्चर क्या है तो सुप्रीम कोट ने बोला भाई साव ये न हम डिसाइड करेंगे case to case यानिके जब case आएगा न हम तब बताएंगे बेसिक इस्टेक्चर है या फिर नहीं है यानिके अपने हाथ में पावर लग लिए और उने बेक तरीके से मनला बोल भी दिया कि पावर तुम्हारे हाथ में और बागी डिसाइड हम ही करेंगे कि वो क्या होगी बेसिक इस्टेक तो यह आप लोग याद रखेगा IMPORTANT आर्टिकल है कई बार आप लोग उसे पूछ ले आता है अगर कोई भी ऐसा आर्टिकल अगर न्यूज में आ रहा है है तो Supreme Court के हाथ में पावर होती है ठीक है तो इसके बारे में यह basic information है जो याद रहना और article 143 बताईए चलिए ठीक है यह तो आप लोग पिंगल गए है चाहे वो कहीं पर भी हो हिमाले के उपर और चाहे वो यूरोप में देख लो तो पिंगलते हैं तो पानी जो है वो समूंदर में आता है फिर समूंदर का लेवल उठता है तो फिर गर्वी होते दिक्कते बढ़ रही है ठीक है तो इनके दोरा बोला गया यहाँ पर एक तरीके से शोशो एकनोमिक जो इस्टेटस है अगर यहाँ पर फोरेस्ट में रहने वाली कम्मुनिटी गा तो उसको काफी ज़दा फायदा होगा 14 लाक के करीब जो पॉपुलिशन है ट्राइबल उनको फायदा देखने को मिलेगा इसके चलते जो नोमेडिक कम्मुनिटी है नोमेडिक उनसे होती है जो घुमकडवाली होती है आज भर कहीं और बसे रहा होगा ठीक है covert आठो और पहुत लोग और prophets के इतना आप लोगा तो आप लोग इसको attempt करते रहोगे इसके बारे बात करते हैं तो बिसकली बात की जारी है कि 14 lakh के करीब लोग फायदा होगा इसमें गुजर एक तरीक से जो बिसकली गुजर और बकरवाल कम्मुनिटी है इसी के साथ में हाँ पर गड़ी यह यहाँ पर सिप यह कम्मुनिटी आप लोग देखने को मिलेगी यूनिटेट्री के अंदर तो अगर आप लोग उसे कोई पूछले कम्मुनिटी कहाँ पर पाई जाते हैं कई बार मैच करने के लिए आ जाते हैं तो अगर आप लोग जो गुर्जर बक्वाल के हाउस हम पहड़ा दियाता है कि यहाँ पर न तुम्हारा घर बनाने का हक नहीं है तो आगे चलकर अगर इस एक्ट के तुर यहाँ पर चीजों को प्रोटेट के रहे तो फाइदा रहेगा ठीक है तो उसी के बारे बात की जा रही है तो यहाँ पर बेसिकली देखिए अगर कोई निकल के आता है तो उसको एप्रिशेट करना चाहिए यहाँ पर यह है बेसिकली जावेद है ठीक है तो जावेद रहाई जो है बेसिकली है यहाँ पर यह निकल कर आए तो ये tribal right activist है, इनके द्वारा basically बोला गया कि कुछ तह ऐसा होना चाहिए, ठीक है, तो JNK government के द्वारा जो historic move है, वो कहीने कही अच्छी चीज़े हैं पर बोले गया और सही चीज़े निकल कर आती है, सही टाइम पर, तो सही जागे चीज़े पहुच जाती है, ठीक है, तो य market and इसी के साथ ने बात की जारी आँपर ninja card, ठीक है, तो ये मिलकर का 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 काम करेंगे भाईया, ये मिलकर ये काम करेंगे, कि जो हमरी country में जो किसानवा है न, यानि जो farmer है हमारी country में, तो उनके लिए database तैयार करेंगे, देगे कितनी interesting चीज़ लगी मुझे article पढ़ने के ब कर रहे हैं, अगली साल तक करनी है ये, और अब यहाँ पर data ही खटा किया जा रहा है, इसके ओपर तो एडिटोरियल भी डिस्वस्या था, मैंने, government से पूछा गया, carmen की income double double to करने की बात कर रहे हैं, तो बता दो, गरीब कोन कोन है, तो government ने बोला, रुख जो अभी, थोड इसके चलते काफी कुछ देखने को मिलेगी, फार्मर की income double होगी, जो agriculture मिश्ट रहे है, तो यहाँ पर नरेन सिंग तोमर साब जाए, इनको यहाँ पर यह बाते बोलेगी है, नरेन सिंग तोमर साब जाए, कई जगे आपकी बार किसानों का प्रोटेस चला था, पिट भी ग मुझे, तो UP की थी बेसिकली वो जो वीडियो के द्वार भेजेगी थे, बाकरी देख लेना आप लोग जो भी है, तो कुछ ऐसी से भी चीज़े देखने को मिली, चले जो भी है तो मोनिटर किया जाएगा, सोवल कंडिशन को और भी काई सारी चीज़े देखने को मिलेगी इसी के साथ में जो Digital Agriculture Mission यहाँ पर आएगा, जिसके चलते है National Farmer Database त्यार किया जाएगा, और हम लोग चीज़ों को समझ पाएगे, सेंटर को भी बोला गया है कि सेंटर एक तरी से पूछा गया, इस चेट से की कैसे Land Record को लेकर चलना है, क्योंकि Agriculture at the end of the day important question मन जाएगा, समि अब सारे आटिकल में एक चीज़ आप लोगो समझ में आएगी, यह क्या है, तो इसको बोलते है National Commodity and Derivative Exchange Limited, तो यह जो है बेसिकली एक तरीगा, यह Indian Online Commodity and Derivative Exchange बेसे जो कि मुंबई के अंदर में है, और Ministry of Finance के अंदर में यह आता है, ठीक है, तो मतलब डेटा एकटा कर चारो तरक से यहां पर आप लोग को देखने को मिलेगा, तो बेसिक सी information है, confusion तो नहीं होना चाहिए, पर फिर भी है, तो बताइए कब यह उसको दूर करेंगे, ठीक है, तो यह होगी basic information, अब कुछ important information जो में आप लोग से distance करने वाला हूँ, थोड़ा से धान से सुनिएग कई बार आप लोगों से कई सारी organization के नाम देकर, आप लोगों से ने इनके headquarter भी पूछ ले आते हैं, ठीक है, तो कुछ के तो मैं बतादा चलूँगा, ठीक है, लेकिन अकेला नहीं बड़न लोगा में, ठीक है, आप लोगों से पूछो हो तो आप लोगो भी चीज़े बत चीज़े हैं, एक सो साल पूरे हो चुक हैं, 150 साल पूरे हो चुक हैं, कोई भी ऐसा incident है जिसको इतना साल पूरे हो चुक है, उसके बारे में question यार आप लोगो सेने पूछ लिये जाते हैं, ठीक है, तो confusion नहीं है, अगर कोई भी ऐसी चीज़े आप लोगो देखने को मिलती तो उसके बारे में हलका अईडिया जरूर रखेगा अभी हाँ पर इसके बारे में बात कुरते हैं इसका हड़ कर रहे है जनेवा सुटिजल लेंड के अंदर में ठीक है तो यह इसके बारे में याद रहना International Labour Organization तो Labour से लेटेड जो भी दिक्कते हैं को दूर करने है खाम करती है एक तरीके से एक नॉर्मल एक तरीके से तयार करती है ताकि ओल ओवर वर्ल्ड में चीजों को इंप्लिमेंट किया सके तो इसी के द्वारा World Social Protection बेसिकली रिपोर्ट के बारे बात कीगी Social Protection रिपोर्ट के है Society में आप लोग रहते है Health Service मिल रही है आप लोगो ठीक है अच्छे लेवल पर Insurance वगर है Education की Service सही इंसान को सही तरीके मिल रही है तो सारी चीज़े अगर इस तरीके से हैं मालिज़े कल को जोब भी चली जाए एक बार को ठीक है तो यहाँ पर एक तरीके से Unemployment का कोई इस तरीके है के हाँ पर Revenue मिलने लगे हाँ पर कि हाँ यह फंड मिल रहा है तो इस सारी चीज़े एक तरीके से नहीं के काम नहीं है तो तब तक यहाँ पर कम से कम रोजी रोटी इंसान की चलती रहे कुछ ऐसा करना पड़ेगा अभी वो सारे लोगी जूब चलीगी तो उसी के बारे बात की जा रही है तो International Labor Organization के दौरा यह रिपोर्ट है जो कि याद रहना 4.1 बिलियन जो लोग है आपर उसके बारे है बात की जा अगर कल को बीमार हो जाए तो उनके पास में ना इंसुरेंस है कोई दिक्कात आ जाए तो उनके पास में ऐसा नहीं कि कल को चीजों को संभाल सके तो यह रिपोर्ट बता रहे हैं कि पहले से कंडिशन खराब थी पेंडमिक ने और उस पे नमक छेड़त दिया लाकर ठीक है ऐसी बात बोल सकते हैं यानि कि uneven और insufficient response आप लोग को देखने को मिलेगा जिसके चलते COVID-19 ने कहानी और ज्यादा खराब कर दी ठीक है तो यह बात बोली गए है कि किस तरीके से आने वाले टाइम में जो labor force है वो कैसे हम लोग सही एक तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं और कैसे उसको फायदा पहुचा सकते हैं काम कराना गलत नहीं है लोगों से महनत करवा कर आफ लोग काम करा सकते हैं पर लेकिन उनके बारे में आप लोगों को सोचना पड़ेगा जो महनत कर रहे हैं ठीक है और देखेए अगर काम करने की बाठ आती है तो इंसान को हमेशा अगर कोई काम दे जिया गया है अगर माली जे मुझे कोई जूते पालिस करने काम देगा तो मैं उसको भी इस्तिने enjoyment के साथ में करूँगा जितने enjoyment के साथ मैं पढ़ाता हूँ काम को काम की तरीके से लो आप लोग उसमें यह मत देखो, यह छोटा काम है, बड़ा काम है कोई भी काम आप लोग को मिल जाए, तो उसमें सिद्दत से इतनी जान डाल दो कि कोई बोलने लगेगी हाँ, यार जूते भी न, ऐसे पालिस करने चाहिए ठीक है, तो यह वाली चीछे है, तो पर लेकिन वो तब होगा जब आप लोग उसको enjoy करना, start कर दोगे, ठीक है, तो social security में कम से कम basic minimum income मिल जाए, इंसान को रोजी रोडी तो चलती रहे, पता चला घर में भूगे मार रहे हैं सब unemployment है, भूग मरी है, disability हो गई, injury हो गई, ठीक है, कोई इस तरीके तो यहाँ पर बाकी के लोग है, उनके पास में कुछ है ही नहीं है, और हमारी country में तो काफी कम आप लोग को चीज़े देखने को मिलेगी, high level economic insecurity रहती है, कल को job चला जाए तो क्या होगा, ठीक है, poverty जो हो बढ़ती जा रही है, जैनि के अमीर-अमीर होते जा रहे हैं, गरीब-गरीब होते जा रहे हैं, और आज की देखने को लिए, COVID-19 ने सको और ज़्यदा बरबात कर दिया है, अगर बात करें, inequality बढ़ रही है, वही बात है, गरीबी भी बढ़ रही है ठीक है, पर लेकिन अगर आप लोग किसी ऐसी काम में काम कर रहे हैं, यह ready लगाने वाला कोई इंसान है, ठीक है, इस तरीके से सोचे, कोई ऐसे जुगी जोपड़ी में कोई इंसान रहता है, रिक्सा चलाने वाला है, काम पे नहीं जाएगा तो घर में चूला नीचे काम करा लिया, बाद में फिर छोड़ दिया, ऐसा एक केस मुझे देखने को मिला था, actually, हुआ क्या था, मेरे गाओं में जो, बिसिकली बाल काटने वाला जो नाई होता है, तो बिसिकली वो था, ठीक है, तो एक बार क्या था, मैं बाल काटने गया उसके बास में, तो रून कहने लगा, कहने लगा कि भाईया, ऐसे हो गया, उसने क्या गया पूरा जो टाइम निकाला अपना, एक तरी से बेटे को बैठा दिया, उसने अपनी दुकान पर, और वो लोगों के जुनित, यह वाले काम करना हो गया, या फिर छोलने वाला काम हो गया, खेतों में जाकर, यहों काटने वाला काम हो गया, तो काम करवाने के बाद में क्या गया, उसके पैसे नहीं दिये, बेसिकली, ठीक है, और जो दिये भी, वो भी बहुत कम दिये, तो इस तरीके से इनसान क्या गर ले, तो कहीं पर कोई लिखता तो है, यह गाउं में नोर्मली अगर आप जी बोलेंगे और पैसे भी देखर जाएंगे, तो वाली कंडिसन आप लोग देखते हैं, तो हमेसा खून जो चूसा जाता है, वो हमेसा गरीब का चूसा जाएगा, यह चीज़ देखने को मिलेगी, जेल में इतने पड़े हुए हैं, वो सारे मैक्सिम आप लोग को गरीब ECD person को भी ले सकते हैं, सल्मान खान को अगर आप लोग नहीं लेना चाहते हैं, तो मैं एक तरीके से उधान के तोरव बताया, जो recently अभी मैंने देखा था, बंदा जय जेल तक पहुचा है नहीं, ठीक है, केस चल रहा है इतनी दिनों से, वो चलते जा रहा है, अब तक कोई ज़रूरी हो जाता है, जो कि नहीं मिल पाती है, पर यूरोप और सेंट्रल अमेरिका जो जो कंट्री है, वो फिर भी अमीर कंट्री है, वो कई सारी चीजे प्रोवाइड करा दीती है, तो हाँ पर 84% है करीब लोगों को at least one benefit है, ठीक है, तो यानि कि अगर all over world में देखो त इतना 84% है, तो हाँ पर फिर भी सही है चीजे, ठीक है, country जो spend करती है average 12.9% GDP, social protection के ओपर, हाँ पर health including ही नहीं है उसके अंदर, health के ओपर तो इतना कम खर्च कहता है हमारी country में, कि रोध होगे सुनकर, ठीक है, जबकि बोला भी जाता है कि इसके ओपर अच्छा का जा बोलते हैं कभी 2% करेंगे, कभी 3% करेंगे हैं, पर 1.something से नीचे अभी हाँ पर आप लोग को देखने को नहीं है, 1.6 या फिर 7 आप इसको बढ़ा रहे हैं यहाँ लागी, code 19 के चलते हैं, तो data देख लेना एक बार, यह condition है आजकेर में, global level पर अगर आप लोग बात करते ह इसको मिलेगी, 18.6% लोग हैं, जो unemployed होने के बाद में को कोई benefit मिल जाते हैं, employment, इसे related unemployment benefit जो मिलते हैं, क्या जोब नहीं मिल रहे हैं, चलो इसको कुछ 5-6-5-6 दे देते हैं, थोड़ा सा जिन्दी चलती रहेगी, ऐसे ऐसे condition देखने को मिलती हैं, तो यह सब वो चीज़े ह जिसके बारे में आप लोग idea रख सकते हैं, confuse जाना नहीं है, question बन जाए तो idea रखना, ठीक है, यह है वो article जिसके बारे मुझे बोला था मैंने कि अच्छा लग रहा है मुझे, तो इसके बारे मात करते हैं, पीसा के बारे मात कि जाले, इसको बोलते है, program for international standard assessment, यानि कि international level प पढ़ सकता है, mathematics में कैसा है, science में कैसा है, literacy कैसी है, यह basically आप लोग देखेंगे, ठीक है, यह basically देखेंगे, science, literacy every three year, इसी के साथ में knowledge देखेंगे, real life ही कैसी, यानि कि पढ़ाओ को पढ़ाओ गया है, या फिर दुनियादारी भी जानता है, पता चला, दुनियादारी में मतलब नहीं, एक के साथ में रहा करते था, तो जानता मैं भी था, थोड़ा सा कि हाँ, दोस्त का दोस्त है, कोई ऐसा मेरे साथ में जाद है नहीं था, तो उसने बोला कि यार उसको जानते है, नाम याद है, तो क्या रहा है कि अभी ना, basically उसकी साधिय भी है, ठीक है, तो पर हां लेकिन वो ऐसा है reality में यानि कि वो कभी भी घर से बाहर ने निकला बस ऐसा है कि अपने local ये रहे हैं महीं पढ़ लिया वहीं पर ही सारी चीज़े complete कर लिया घर से सारे काम चल रहे हैं वो साथ में भी रहता था उसके friend के तो हमेसा पूछा करता था कि वो नहीं ये वाली चीज़े तो ये चीज़े एक मतलब 12 तक चीज़े ये सही है ठीक जैसे आप लोग graduation में आते हैं तो parents को भी चीज़े समयने चाहिए और बच्चों को भी कि उनको अपने decision लेने दो ठीक है कई जगे ऐसी होगी जहां पर parents available नहीं होगे ठीक है तो अगर वो हरत ची कि हाँ आप लोग responsible person बन गी हो ठीक है तो बस यहीं बोलना था बाकी बत्तमी जी नहीं करने को जादा ठीक है कि हाँ नहीं ऐस तरीके से हम जवान हो गया हम किसी की नहीं सुनेगे वो वाली नहीं नहीं चीज़े वारना मून धे मूँ पड़ोगे जो experience होता है खासकर उसको यूज करना चाहिए मम्मी पापा का या फिर कोई बड़ा बोले पर हाँ यह है कि सब लोग आप लोग को सही सला भी नहीं देंगे पैरेंट्स ही एक ऐसे इंसान होते है जो आप लोग को हमेसे सही सला देंगे ठीक है पहली बार conduct किया गया 2000 में बाकी आगे बात करें तो इ इर्गिस्तान थे हैं आपर बाकी के सारी कंट्री जो थी हम से आगे थी तो 72 नंबर बर थे हम लोग यहां पर ठीक है तो इस तरीके से आप लोग यहां पर समझ सकते हैं तो आप लोग उसे अगर पूछे जाए बाकी यहां पर तमिल नाडू से अब की बार और हिमाचल पर पहले हैं पर हमाचल परदेश तमिल आडू से बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे थे हैं 2022 में जो होने वाला है 21 में तो वह नहीं COVID-19 ने सब को बेसिकली आप लोग को पता है घुटनों पर ला दिया अब 21 में होगा तो चंडिकर के बेसिकली बंदे हाँ पर आने वाले है तो हम लोग अपनी education system के अंदर, school के अंदर, reform कुछ लेकर आएंगे, जिसे की learning standard हमारी country का बढ़ेगा, होनी कहते है कि जब तब कोई बेज़ेती ना कर दे तो सल्मान खान वाला dialogue है, वो बड़ अच्छा लगता है मुझे, सुल्तान movie का आप लोगों ने सुनाओगा, कि भ पर basically मिलकर काम करेंगी, इसके ओपर तो देखते हैं कैसे चीजे चल पाती है, recognize करने की बात की जारी है, एक तरी से acceptability की बात की जारी है, तो student जो है, वो prepare करेंगे चीजों को तो आगे चीजे चलेंगे, 21st century में global economy बढ़ने वाली है, आज के रिवे maximum company बाहर की है, हमारी country मे WhatsApp जो भी आप लोग यूज़ करें सारी चीजे, तो international level का standard हमारे बच्चों का भी होना चाहिए, तो उसके लिए हम लोग को तयार करना चाहिए चीजों को, तो ये बात यहाँ पर बोली गये थे, तो important है, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, जो की question पूछ जाए तो ये फटा, तो फटा तो फिर इसके अंदर से basically, ओने फटा तो दुर घटना घटी, तो काफी कुछ निकल किया, इसके अंदर से मलबा जो था, तो बोला गया, काफी उचाहिए पे चला गया, और अगर कोई यहाँ पर समूंदर के अंदर कोई ऐसा फटा है, कोई ऐसा व तो जो यहाँ पर इसकी जो basically, जो निकल कर यह राख वगर जो ऊपर गई है, उसके बारें बात की जा रही है, नोर्मली यह वाला जाता है कि अगर कोई सम्मेरीन है, आपर lower, जो basically eruption clouding होती है, जो की lower level पर तेहती है, तो यहाँ पर यह बोला है कि काफी ज़्यदा पहुच तो बोला गया कि यहाँ पर जो clouding, जो reaching end की lower boundary जो है, वो strato spare तक पहुच जा रही है, अब आप लोग समझे है, strato spare कहाँ पर है, ट्रो पर होगे है, तो यहाँ से चीज़े फुटी strato spare तक पहुच गई, समझे आप लोग रही है, उपर हो गया muse spare, यहाँ पर हो गया thermo spare, औ तो इनके बारे में याद रखेगा, question कई बार पूचे जाते है, तो यहाँ पर आप लोग उसे पूच लिए आती है, तो हलका अलका सा idea रखेगा, और जापान के पास वाला जो area है, यह भी आप लोग के लिए important हो जाते है, जापान की 4 islanders इनके बारे में याद रखेगा, हाँ पर हुंसु देखने को मिलेगा, ठीक है, इसी के साथ में हाँ पर यह सुकुकू, ठीक है, और यहाँ पर क्यूंसु, ठीक है, तो यह नाम है, पर लेकिन यह आप लोगों से increasing में north से south और south से north लगाने में पूच ले गया है, पहले भी, अगर पुरानी question paper आप लोगों लगें, पर feedback देकर जुरूर जाए गरू, ठीक है, comment box में comment open है, बताईए जुरूर कहां पर दिखकत है, उसको सुधारा जाएगा, world patient safety day के बारे बारे बात करी, हिचक है, तो इतनी आती है, क्यों आती है, इसके बारे पता लगो गया है, ठीक है, इलाज करेंगे इसका उप सबसे पहले हाँ पर देखेंगे, हम लोगों ने इसके बारे में समझा, detail में काफी अच्छे से, ठीक है, next हम लोगों ने news भी देखेंगे और एक question भी देखा, तो इसके बारे में याद रखना है, इसके बारे हम लोगों ने सोड नियूद जानी, Supreme Court के बारे बारे बोल रह उनके द्वारा judgment दिया गया, तो Supreme Court ने बोला कि उस judgment के base पर देख लो न, आप लोगों खुड decide करो कि हाँ, community को promotion देना है, resolution में नहीं देना है, तो state का subject है, state decide करेगा, अगर यहाँ पर rule or regulation के हिसाफ से नहीं चलोगे, तो case हमारे पास में आएगा, फिर हम लोग सोनेगे, फ confuse आप लोगों नहीं होना है, इस ही के साथ में हम लोगों नहीं है, तो इसके बारे में आप लोग याद रखेगा, एक और छोटी ची news रहे गई, ठीक है, यह भी आप लोग देख लिए आपर, यह basic military exercise है, Russia और India जो है आपर इसमें जाने वाला है, तो इस ही के बारे में है, तो यह आप लोगो देखने को मिल रही है, इंडिया की टुकडी भी हãँ पर जाएगी, सिद्ञय आप लोग निजनी, तो निजनी है यहाँ, और यह क्या इस का नाम है, इस का नाम है जापड, तो जापड रस geste पर हैं, एंडिया वार्सिया श्या है, वह focus करती है कि कैसे terrorist इसके साथ में हाँ पर सर्भिया रस्या इंडिया बेलरूस यह देखने को मिलेंगे एट कंट्री उब्जरवर भी है आपर यह इंपोटेंट है हम पाकिस्टान वगरा उब्जरवर है आपर ठीक है शाइना भी उब्जरवर है इसके साथ में सेंटर आप लोग बोल सकते हैं तो है 19 रस्या में देखने को मिलेती यह भी इंपोटेंट था इंडिया के द्वारा पाडिसिबेट किया गया नाग बटालियन हमारी पाडिसिबेट कर लिए तो यह हो गया कवर आज का ओके अब कॉश्चन है इंका अंसर आप लोग दीजए ठीक है तो यह जो है आप लोग इसको पढ़ लीजे इसका अंसर दीजे एक्युली लेक्चर थोड़ा सा लेट हो रहा है ठीक है तो यह और लेट मिलेगा आप लोग को जल्दी जल्दी देख इसी के साथ में इंडिया का पाडिसिपेट किया था यह रिपोर्ट किसके दूर्ट किया गया है और फोड्रस्ट राइट कहां पर इंप्लिमेंट करने की बात की जा ये question है इनको आप लोग attempt कीजिए world ozone day के बारे में theme आप लोग को बताने है NCLT और IT8 है क्या था इसके बारे बताईए कौन सा amendment करके हमारी country में tribunal end किये गए थे ये बताने है sonal bank के बारे बात की थी तो इनकी forum का नाम क्या किया चेंज करके forest के बारे में बात की थी किसके बीच में हाँ पर सारा गड़ी ये आप लोग को बताना था इसी के साथ में हाँ पर basically बात की जारे eradicate करने की जो lead petrol था leaded petrol किसके द्वारा बताया गया था कब इसको यहाँ पर launch किया गया था किसके द्वारा ये बताना था, कौन सा मन्त पोसंद महा के रूट में यूज किया जाता है, ठीक है, आंसर देख लेते हैं, Montiel Protocol है, याद रहना, Keeping Us Over Food and Vaccine Cool, National Company Law Tribunal और Income Tax Applied Tribunal हो गया, 42nd Constitutional Amendment हो गया, 1976 का, Sonal, Ben और Sonal, जो सुकला है, दोनों ही एक, इनके नाम है आपा, Sonal, जो बिस Sonal बोलो, Forum Against Rape था, इनका बाद में नाम चेंज करते गया, Forum Against Operation of Women, तो इनकी Organization का नाम चेंज किया गया, Fort, जो हहाँ पर है, Low Heart, और इसी के साथ में गुलिस था, ठीक है, इसके बीच में थी सारा गड़ी है, Communication Post, United Nation Environment प्रोग्राम के द्वारे हाँ पर लेड़िट पेट्रोलोग खुतम करने की बात थी, इसके द्वारा प्रोग्राम लोंच करते हैं, तो नेक्स लेक्चर मिलता हूँ, और जिस तरीके से आचुके है, आप लोग का एडमिट कार तो लगे रही है, आखरी दम तक लड़ना है, हतियार नहीं टेकने है, क्योंकि हतियार से एक तरीए से लड़ाई से भाग जाने वाला इंसान जो है, वो कभी भी उसको कोई याद नहीं रखता है, मड़ते दम तक लड़ना है, भली हार क्यों नहीं जाए यार, मतलब लड़के हार है, ऐसे छोड़के नहीं भागे मैदान, तो वह आली फिलिंग